बच्चों, इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन डिस्कस करेंगे एक्सपोनेंट पावर का। आपके सामने है थर्टी की पावर थर्टी अपॉन फिफ्टीन की पावर फिफ्टीन। बच्चों, पहले वीडियो को पॉज करेंगे और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। चलिए, मैं मानता हूँ आपने ट्राई किया होगा, देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। बच्चे, क्या लिखा है, थर्टी की पावर थर्टी और फिफ्टीन की पावर फिफ्टीन। तो हम लोग पहले इसके न्यूमरेटर को चेंज कर लेंगे। न्यूमरेटर को हम इस तरीके से लिखेंगे कुछ, थर्टी की पावर फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन। क्या कोई प्रॉब्लम है बच्चे? लिख सकता हूँ मैं इसको इस तरीके से, फिफ्टीन अपॉन फिफ्टीन, इस तरीके से लिखेंगे इसकी पावर को। अब जो थर्टीन की पावर फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन है, क्योंकि मल्टीप्लिकेशन में क्या होता है, पावर ऐड हो जाती है, तो मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूँ ब्रेक करके, थर्टीन की पावर फिफ्टीन मल्टीप्लाई थर्टीन की पावर फिफ्टीन अपॉन फिफ्टीन की पावर फिफ्टीन। यहाँ तक मुझे लगता है किसी को भी बच्चे को प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि देखो दोनों का बेस सेम है, इन दोनों का बेस सेम है, तो पावर क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है। तो ये पावर ऐड हुई हुई है, इससे पहला स्टेप है, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप पे मैं क्या करूँगा बच्चे, देखिए ध्यान से। अब ये जो थर्टीन की पावर फिफ्टी है पहले वाला, थर्टी की पावर फिफ्टीन, इसको एज इट इज़ रहने दूंगा, और जो नेक्स्ट वाला है मैं इसको इस तरीके से लिख लूँगा, टू इंटू फिफ्टीन की पावर फिफ्टीन, ठीक है, और बटे में आ जाएगा फिफ्टीन की पावर फिफ्टीन। यहाँ तक क्लियर हुआ आप लोगों को? ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। थर्टी की पावर फिफ्टीन इसको ऐसे ही रहने देंगे फर्स्ट टर्म को, इसके आगे नीड पड़ेगी हमें मल्टीप्लाई। अब देखिए ये जो दोनों नीचे दो मल्टीप्लिकेशन में है, ऊपर अलग पा-, एक पावर है, तो इनको हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं सेपरेट करके, टू की पावर फिफ्टीन अलग और फिफ्टीन की पावर फिफ्टीन अलग, ठीक है। इसे बोलते हैं ए की पावर जो है बेटा एम और बी की पावर एम, मतलब दोनों की पावर अलग होती है तो बीच में क्या हो जाता है, दोनों का मल्टीप्लिकेशन हो जाता है। नीचे लिखा है फिफ्टीन की पावर फिफ्टीन। अब देखिए दोनों क्योंकि जो है सेम है, ये नंबर आपके फिफ्टीन की पावर फिफ्टीन, फिफ्टीन की पावर फिफ्टीन, तो दोनों न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर कैंसिल हो गया। अब देखिए यहाँ पे ये लिखा है थर्टी की पावर फिफ्टीन और टू की पावर फिफ्टीन आपका बचा, ठीक है। तो आपको पता है दोनों के बेस अलग है, पावर सेम है, तो क्या हो जाता है बेस की मल्टीप्लाई हो जाती है, यानी कि थर्टी इंटू टू की पावर क्या हो जाएगा फिफ्टीन, जो हमने यहाँ पे किया था दोनों के, यहाँ पे देखो यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे दोनों के बेस क्या थे अलग थे, पावर एक थी, तो हमने दोनों को अलग अलग ब्रेक करके लिख दिया था इन दोनों को ऐसे। तो यहाँ पे दोनों की पावर क्या है सेम है, फिफ्टीन फिफ्टीन, तो इन दोनों को मैंने क्या करा एक साथ लिख दिया, तो क्या हो जाएगा बच्चे सिक्सटीन की पावर फिफ्टीन, क्या हो जाएगा सिक्सटीन की पावर फिफ्टीन। थोड़ा स्पेस जो है कम है बच्चे यहाँ पे, तो सिक्सटी की पावर फिफ्टीन हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। Thank you so much for watching, like subscribe and share, bye bye.